हलो एब्रिवन आज हम बटर चिकन बनाएंगे उसके लिए हमें वन केजी चिकन चाहिए होगा वन टेबल स्पून जिजिन्जर गार्लिक पेस्ट, सॉल्ट टेस्ट, वन टीस्पून रैड चिली पॉर्डर, हाफ टीस्पून कसूरी मेथी, वन टीस्पून धनिया पॉर्डर, वन टीस्पून गरम मसाला पॉर्डर, और वन टीस्पून जीरा पॉर्डर, अब हम इसे अच्छे से मिलाएंगे अच्छे से मिला करके इसमें हम वन टीस्पून लेमन जूस डालेंगे उसके बाद वन कप दही एड़ करेंगे दही डालके अच्छे से मिलाएंगे अच्छे से मिला लेंगे हम इसे हाथों से मिलाएंगे ताकि मसाला अंदर तक अच्छे से मिल जाए हम इसे मेरिनेट करके 30 मिनिट के लिए छोड़ेंगे आप चाहें तो ज्यादा भी कर सकते हैं हमने इसे सिर्फ 30 मिनिट के लिए किया है अब हम इसे साइट कर देंगे आफ्टर थर्टी मिनट हम इसे पकाएंगे उसके लिए हमने एक पैन में बटर डाला है उसके बाद हम अपना चिकन डाल देंगे अपना चिकन डाल के अब हम इसे पकाएंगे कम से कम दस मिनट के लिए पकाएंगे इसमें सारा चिकन नेट कर दें अच्छे से मिला लेंगे हम अपना सारा चिकन डाल कर देंगे हमारा बटर चिकन बहुत अच्छा बनेगा आप वीडियो को लास तक देखें अब ये कुक होने लगा है आप इसे अच्छे से मिला लें इसके बाद हम अपनी ग्रेवी तयार करेंगे उसके लिए हमने एक कडाई में बटर डाला है बटर को अच्छे से मेल्ट होने दें अब बटर मेल्ट होने के बाद हम इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट डालेंगे वन टी स्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट डालके हम इसे अच्छे से भून लेंगे ये भूनने के बाद हम इसमें अपनी टमाटर प्यूरी डालेंगे इसे भी थोड़ा भून लेंगे अब इसमें रैड चिली पॉडर और सॉल्ट एड़ करेंगे आप अपने हिसाब से डालने हमने हाफ टी स्पून डाला है क्योंकि हमने मेरिनेशन में भी सॉल्ट एड़ किया था आप अपने हिसाब से देख लें अब इसे अच्छे से भून लेंगे अब हम अपना चिकन एड़ कर देंगे अब हम इसे अच्छे से मिलाएंगे मिक्स करेंगे अच्छे से भून लेंगे यह मिक्स करने के बाद हम इसे तैन मिनिट के लिए कुक करेंगे अच्छे से मिक्स हो गया है अब हम इसमे थोड़ा पानी एड़ करेंगे ताकि हमारा चिकन लगे नहीं थोड़ा और डालेंगे ज्यादा पानी नहीं एड़ करना है थोड़ा ही डालेंगे अब हमारे टैन मिनिट हो चुके हैं हमारा बटर चिकन तयार है हम इसे रिशाउट करते हैं देगे कितना अच्छा बनाएं आप भी ऐसे ही बनाएं और इसे लाइक जरूर करें अगर आपको हमारे वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें अब हम इसमें फ्रेश क्रीम एड़ करेंगे देखे हमारा बटर चिकन तयार है